नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Madhu ki Pathshala पर। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं प्रीवियस पेपर्स के haryana gk क्वेश्चंस। तो haryana gk क्वेश्चंस पे हमारी ये फोर्थ वीडियो रहेगी और होपफुली मैं डेली जो है आपको haryana gk के क्वेश्चंस प्रोवाइड करा दूंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा चित्रित धूसर मृद भांड यानी कि पीजीडब्ल्यू स्थल है? चार ऑप्शंस हैं, बनावली, बालू, भगवानपुरा और भिराना। तो इसमें भगवानपुरा हमारा जो ऑप्शन है वो करेक्ट रहेगा। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। चार हमारे पास दिए हुए हैं केंद्र और चार ही दिए हुए हैं जिले, उनको आपस में हमें जो है मैच करना है। Centre of excellence for vegetable, यानी कि जहाँ पर वेजिटेबल्स ज़्यादा हैं उसके लिए जो है सेंटर बना है वो हमारा रहेगा करनाल। अब देखो इसको अगर हम लिंक कराना चाहें तो वेजिटेबल ल हमारे लास्ट में है, करनाल ल लास्ट में है। तो देखो कनेक्ट कराने का तो अपना कोई आइडिया होता है, जैसे आपको अच्छा लगे आप वैसे कर सकते हो। इसमें छोटी सी एक ट्रिक जो है बन पाई मुझसे तो मैं आपको बता सकती हूँ। Centre of excellence for flowers, flowers के लिए रहेगा झज्जर। अब इसमें हम क्या कह सकते हैं कि फ्लावर्स यानी कि जो फूल होते हैं वो झड़ गए, तो झड़ गए मतलब उसको हम कह सकते हैं कि फ्लावर्स को झज्जर के साथ हमने लिंक कर दिया। Centre of excellence for fruits, fruits के लिए क्या रखा हमने, सिरसा, जहाँ पर सबसे ज़्यादा फ्रूट्स होते हैं हरियाणा में। तो फ्रूट्स में क्या होता है, रस होता है, तो उसी के अकॉर्डिंग इसको कनेक्ट कर दिया fruits Sirsa. Integrated bee keeping development centre, अब यहाँ पे देखो बी कीपिंग, बी कीपिंग को कहते हैं मधुमक्खी पालन, तो मधु कुरु, मधु कुरु, ठीक है, तो इसलिए हमने उसको इसके साथ लिंक कर दिया और फर्स्ट हमारा रहेगा इसके साथ integrated bee keeping development centre. तो centre of excellence for vegetable, vegetable के लिए हमारे पास कौन सा हो गया, करनाल, ल के लिए जा रहा था। फ्लावर्स झरते हैं यानी कि झज्जर, ठीक है, और फ्रूट्स में रस होता है इसलिए लिख देंगे इसको सिरसा। और बी कीपिंग डेवलपमेंट सेंटर के लिए मैंने लिखा यहाँ पे कि मधु, मधु से हमें बन गया कुरु, ठीक है, दोनों में क्या है, राइम स्कीम कह सकते हो कि सेम आ रही थी इसलिए कह सकते हो, या ये कह दो कि बी कीपिंग के लिए हमें बहुत बड़ा एरिया चाहिए रहता है, बहुत बड़ा क्षेत्र चाहिए रहता है, तो इसलिए कह सकते हो कि क्षेत्र से रिलेटेड हो गया। तो आपकी मर्जी है कैसे भी आप इसको लिंक कराइए। तो इसमें हमारा ऑप्शन जो है क्या रहेगा, व-, उल्टे चल रहे हैं सारे, फोर थ्री टू वन, तो फोर थ्री टू वन में हमारा रहेगा फोर्थ डी पार्ट, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, खिलाड़ी जिसने दो हज़ार अठारह के एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीता, तो इसमें स्वर्ण पदक हमारा जीता था, अ, बजरंग पुनिया ने, ठीक है। ये क्वेश्चन हमारा पहले भी रिपीट हुआ है haryana gk में, तो इसलिए मुख्यमंत्री विवाह शगुन योजना के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अब इसमें हमारे पास दिए हुए हैं दो कथन कि एक विधवा की पुत्री के विवाह हेतु इक्यावन हजार रुपये का अनुदान दिया जाता है। ऐसी विधवा महिला की वार्षिक आय एक लाख रुपए से कम होनी चाहिए। तो इसके लिए दोनों ही ऑप्शंस हमारे करेक्ट है, लेकिन ये उस टाइम में करेक्ट है जब ये haryana gk का क्वेश्चन प्रीवियस में आया हुआ था, ठीक है। तो इसमें हम लिखेंगे ए और बी दोनों सही है, लेकिन इसकी थोड़ी सी एडिशनल इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे देती हूँ कि अब ये इक्यावन हज़ार रुपये बढ़कर इकहत्तर हज़ार रुपये कर दिए गए हैं, जिसमें से छियासठ हज़ार रुपये तो शगुन के तौर पर दिए जाते हैं जब शादी होती है, और पाँच हज़ार रुपये जो हैं वो जब पंजीकरण हो जाता है शादी का, ठीक है, उस टाइम दे दिए जाते हैं। और ये किसके लिए होता है? मेनली जो अनुसूचित जाति है, अनुसूचित जनजाति हैं, ठीक है, या टपरीवास समुदाय की जो कन्याएँ होती हैं जिनकी गरीबी रेखा से सैलरी कम रहती है, यानी कि गरीबी रेखा से कम में आके जाते हैं, तो उनके लिए ये सुविधा प्रोवाइड की जाती है। या ये कह सकते हैं कि जो लेडीज़ विधवा है उनकी कन्याओं की शादी के लिए की जाती है, लेकिन उनकी सैलरी एक लाख से कम होनी चाहिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी फसल भावांतर भरपाई योजना अंतर्गत सम्मिलित नहीं है? देखिए पहले तो भावांतर भरपाई योजना जो है वो जब चलाई गई थी उसके अकॉर्डिंग इन्होंने ये कहा था कि जो फ्रूट्स, आप याद रखेंगे इसके अंदर, जो फ्रूट्स जल्दी ख़राब हो जाते हैं मेनली उनको इसके अंदर उठाया जाता है, ठीक है। तो गन्ना, आलू, टमाटर, प्याज, तो इसमें हमारे पास आलू, टमाटर और प्याज इंक्लूड होते हैं, लेकिन गन्ना इंक्लूड नहीं होता। अब जो ये कहते हैं कि चार इसके अंदर होती हैं, तो चौथी जो रहती है वो कौन सी रहती है? फूल गोभी रहती है, ठीक है। तो क्या रखेंगे हम यहाँ पे कि चार फसल जिसके ऊपर भावांतर भरपाई योजना जो है चालू की गई थी वो कौन सी थी? टमाटर, आलू, प्याज और फूल गोभी। इनसे क्या होता है कि जो संरक्षित मूल्य होता है किसानों के लिए वो निर्धारित किया जाता है, जिसमें ये कह सकते हो कि उनकी अड़तालीस हज़ार से छप्पन हज़ार की आमदनी फिक्स रह जाती है, सुनिश्चित हो जाती है मतलब, ठीक है, अड़तालीस हज़ार से छप्पन हज़ार की, ठीक है, जो प्रति एकड़ आमदनी होती है वो सुनिश्चित कर दी जाती है। अब इसमें कई बार क्वेश्चन पूछ लें कि भावांतर भरपाई योजना में फ्रूट्स कौन-कौन से होते हैं, तो वो भी आप लिख लीजिए, आम, अमरूद और किन्नू, ठीक है। आम, अमरूद, किन्नू भी इसके अंदर इंक्लूड किए जाते हैं जो फ्रूट्स होते हैं। ये तीन फ्रूट्स ही इसमें इंक्लूड किए जा रहे हैं। बाकी भी इससे ज़्यादा अलग सब्जियां होती हैं जो जल्दी ख़राब हो जाती हैं, आप उनको भी अगर आपके पास ऑप्शंस आते हैं तो आप उनको भी टिक कर सकते हो। थोड़ा सा आप और इसके बारे में पढ़ लेना, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, जनगणना 2011 के आधार पर हरियाणा की पुरुष साक्षरता दर है। अब देखो जनगणना से रिलेटेड हमारे हर पेपर में, HTET के तो खासकर हर पेपर में एक एक क्वेश्चन आया हुआ है, चाहे वो उसका जनसंख्या घनत्व पूछ रहा है, चाहे वो साक्षरता दर पूछ रहा है, ठीक है। अब चाहे वो इंडिविजुअल पूछ रहा हो, यानी कि महिलाओं की, चाहे पुरुष की, ठीक है, कई बार लिंगानुपात पूछ लेता है, तो ये तो आप डिटेल में स्टडी कर लेंगे। जनगणना 2011 के आंकड़े जो हैं वो ऑथेंटिक है, क्योंकि उसमें जनगणना हुई थी, उसके बाद सिर्फ सारा एस्टिमेशन पे होता है, ठीक है। तो इसमें हमारे पास चार ऑप्शंस दिए हुए हैं, seventy five point six percent, sixty five point nine, eighty four point one five and seventy one four, seventy one point four percent. तो पुरुष साक्षरता दर इसमें पूछी है, तो पुरुष के लिए हमारी रहेगी eighty four point one five percent. और अगर आपसे पूछा जाए कि महिला साक्षरता दर क्या रही थी 2018 की जनगणना के आधार पर, तो वो हमारी रहेगी 65.9%, ठीक है, 65.9%। और अगर आपसे पूछा जाए कि कुल साक्षरता दर कितनी रही हरियाणा ज़िले की, ठीक है, तो कुल साक्षरता दर के लिए हम जाएंगे 75.55% के लिए, ठीक है, 75.55% के लिए। अब एक दो क्वेश्चन और जैसे कि पूछ लेते हैं कि जिला कौन सा है जहाँ पर कम साक्षरता दर है, तो कम साक्षरता दर के लिए मैंने आपको बताया था मेवात है, ठीक है, कम साक्षरता दर के लिए मेवात जिला जो है वो सबसे कम रहता है, उसके अंदर जो रहती है fifty four point zero eight, fifty four point zero eight percent हमारी कम साक्षरता दर है मेवात के अंदर। और आपसे पूछा जाए कि अधिक कहाँ है, तो उसके लिए बताया था मैंने आपको गुड़गांव, ठीक है, गुड़गांव जो है उसमें जो है साक्षरता दर सबसे अधिक है और वो इसके थोड़ी आसपास ही है, वो कौन कितनी रहेगी, eighty four point seven zero percent रहेगी, eighty four point seven zero. और ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट किस तरीके से बताए थे मैंने आपको, लिंगानुपात में बताए थे कि लिंगानुपात सबसे अच्छा कहाँ है, मेवात का है, और सबसे कम कहाँ है, गुड़गांव है। तो ये कह सकते हो कि जो ज़्यादा पढ़े लिखे हैं वो जो है फीमेल फिटिसाइड में ज़्यादा विश्वास करते हैं या लड़के होने में ज़्यादा विश्वास करते हैं, ठीक है। और मेवात में साक्षरता दर कम है इसलिए वहाँ पे लड़कियाँ ज़्यादा पैदा होती हैं, ठीक है, यानी कि उनकी मृत्यु दर कम कह सकते हो। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से किन राज्यों के साथ कलेसर राष्ट्रीय पार्क अपनी सीमा साझा नहीं करता, सॉरी करता है, ठीक है, सीमा साझा करता है कलेसर राष्ट्रीय पार्क। तो इसके लिए देखो अभी मैंने आपको बताया था कि दो दो ही राष्ट्रीय पार्क हमारे हैं हरियाणा के, एक सुल्तानपुर राष्ट्रीय पार्क है जो गुड़गांव में है और एक दूसरा हो गया कलेसर राष्ट्रीय पार्क, ठीक है, जो यमुनानगर में है। तो इसने ये पूछा है कि ये कलेसर राष्ट्रीय पार्क हमारा किसके साथ सीमा साझा करता है, तो ऑप्शंस हैं हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, राजस्थान और पंजाब। तो ये हमारा उत्तरी पूर्वी इलाके में जो है पड़ता है यमुनानगर में, तो इसलिए हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के साथ ये अपनी सीमा साझा करेगा। तो हमारा हो जाएगा आंसर बी, उत्तर प्रदेश सॉरी उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी नदी का साहिबी में समाहित नहीं होती है? कौन सी ऐसी नदी है जो साहिबी में नहीं मिलती है? चार ऑप्शंस हैं, दोहन, कसावटी, इंदौरी और दृष्टवती। तो इसमें हमारा सही ऑप्शन जो जाएगा वो रहेगा दृष्टवती। ऐसी नदी है जो साहिबी नदी में नहीं मिलती है, बाकी सब मिल जाती है। इंदौरी खासकर जो है रेवाड़ी की आपकी नदी है। और दोहन और कसावटी से पहले भी क्वेश्चंस मैंने आपको बताया है, प्रीवियस क्वेश्चन में आया हुआ है। तो देखो यहीं से कहीं ना कहीं क्वेश्चन उठ गया तो हमने चार ऑप्शंस को पढ़ा हुआ होता है तो तो हमारे लिए बहुत ईजी रहता है, नहीं तो फिर वहाँ पे फिर हमें थोड़ी मुश्किल होती है। ये दोनों नदी जो थी महेंद्रगढ़ के लिए पूछा गया था कि महेंद्रगढ़ में बहने वाली नदियाँ कौन सी हैं, तो दोहन और कसावटी हमारी महेंद्रगढ़ में बहने वाली है। तो कृष्णावती आए तो कृष्णावती भी आपकी महेंद्रगढ़ में बहने वाली नदी रहेगी। नेक्स्ट देखिए, पंडित नेकीराम शर्मा के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो चार ऑप्शंस हमें दिए हुए हैं। पंडित नेकीराम शर्मा ने तिलक के होम रूल आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। असहयोग आंदोलन के दौरान उन्होंने भिवानी में गांधी जी की एक जनसभा का आयोजन किया था। ठीक है, उन्होंने भिवानी से एक साप्ताहिक संदेश साप्ताहिक संदेश प्रकाशित किया। ठीक है, तो ये साप्ताहिक पेपर था इनका जिसका नाम था संदेश, जो उन्होंने प्रकाशित किया था। आपसे ये करके पूछ लिया जाता है कि पंडित नेकीराम शर्मा के द्वारा प्रकाशित किया गया साप्ताहिक साप्ताहिक का क्या नाम था, तो उसमें आप बता देना कि संदेश नाम था। क्वेश्चन तो यहाँ से भी उठ सकते हैं ना। ठीक है, तो उसमें ये हो जाए कि असहयोग आंदोलन के दौरान जो है भिवानी में गांधी जी का साथ किसने दिया था, ठीक है, तो उसमें आ जाएगा हमारा पंडित नेकीराम शर्मा। ठीक है, तो इस तरीके से आपको क्वेश्चंस अराइज करा सकते हैं। और 1952 से 1956 तक वो राज्यसभा के सदस्य रहे, तो ये आपका गलत ऑप्शन रहेगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। क्षेत्र जिसमें कर्नल जेरार्ड ने अठारह सौ सत्तावन के क्रांतिकारियों के विरुद्ध आक्रमण का नेतृत्व किया, उसमें हमारे पास चार ऑप्शंस हैं, पानीपत, रोहतक, मेवात और नारनौल। तो इसमें आपका नारनौल ऑप्शन जो रहेगा वो करेक्ट रहेगा। जब आ, कर्नल जेरार्ड ने अठारह सौ सत्तावन के क्रांतिकारियों के विरुद्ध आक्रमण में नेतृत्व किया था। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से हरियाणा के राज्यपाल नहीं थे, तो इसमें हमारे पास ऑप्शंस हैं बी एन चक्रवर्ती, हरचरण सिंह बरार, शिवराज पाटिल और धानिक लाल मंडल। तो इसमें शिवराज पाटिल जो है हमारा करेक्ट आंसर रहेगा। तो इसकी एक लिस्ट बना लीजिए कि हरियाणा के राज्यपाल कौन-कौन से रहे थे। आप उसको दो तीन बार भी अगर गो थ्रू कर लेते हैं तो इजीली आपको याद रह जाता है। उसमें बहुत ज़्यादा लंबी चौड़ी बात नहीं है कि आपको याद नहीं रहेगा। इसी तरीके से मुख्यमंत्री की बना लीजिए, ठीक है, जैसे कि पिछली वीडियो में हमने किया था कि किसका कार्यकाल जो है उसको अवरोही क्रम में लगाना था, तो अकॉर्डिंगली हमने उसको बताया था कि बंसीलाल जी थे, ठीक है, भजन लाल जी थे, ठीक है, उनका साढ़े बारह साल, बारह साल, फिर भूपेंद्र सिंह हुड्डा का नौ साल का था, ठीक है। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, स्टडी कर सकते हो ना कि अगर आपको पता चल गया कि राज्यपाल इंपॉर्टेंट है तो राज्यपाल को थोड़ा सा पूछ लेंगे। आपसे पूछ लेते हैं कि पहले राज्यपाल कौन थे, जैसे धर्मवीर थे, ठीक है, आपसे अभी करंट के जो हैं आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो बात क्या है कहने की कि राज्यपाल पता लग गया, लिस्ट पूरी चेक कर लो भाई, लिस्ट में आपके जो जो क्वेश्चंस बन सकते हैं आप उनको अराइज करके देखो, खुद से पूछ कर देखो, आपके जो फ्रेंड्स हैं तैयारी कर रहे हैं उनके साथ आप मिल के बैठ के आप उनसे क्वेश्चंस करो। ऐसे शेयरिंग करने से बहुत चीज़ें आपको सीखने को मिलती हैं। नेक्स्ट देखिए, सुमेलित कीजिए। अब अभ्यारण्य से मेरे ख्याल से हर पेपर में क्वेश्चन आया है। कई बार पूछ लेते हैं कि सबसे बड़ा अभ्यारण्य कौन है, सबसे छोटा कौन सा है। कई बार पूछ लेते हैं कि खापरवास कहाँ है, नाहर कहाँ है, तो कालेसर कहाँ है। तो मेरे ख्याल से अभ्यारण्य से एक क्वेश्चन हर बार उठ रहा है, तो आपको इसको गो थ्रू करना बहुत ज़रूरी है। तो आज का क्वेश्चन भी क्या है, अभ्यारण्य दिए हुए हैं और जिले दिए हुए हैं और आपको उनसे मैच कराना है। खापरवास, नाहर, बीर शिकारगढ़ और अबूब शहर, ठीक है, सुमेलित करने हैं हमें। तो इसमें बिल्कुल सीधे सीधे ही दिए हुए हैं। खापरवास कहाँ है? झज्जर में। नाहर कहाँ है? रेवाड़ी में। बीर शिकारगढ़ पंचकुला में। और अबूब शहर कहाँ है? सिरसा में, ठीक है। तो अब इसमें अगर थोड़ी सी ट्रिक के साथ अगर करें, खापरवास, ठीक है, कि खापर खोल दूंगा मैं तुम्हारा, तो वहाँ पे वीर लोग रहते हैं, कहाँ पे? झज्जर में, ठीक है। तो खप्पर खोलने वाले कहाँ हैं? झज्जर में, ठीक है। नाहर, र से हमारा रेवाड़ी, जहाँ से ख़त्म हुआ र से हमने रेवाड़ी बना लिया। बीर शिकारगढ़, बीर शिकारगढ़ का, बीर शिकारगढ़, बीर कहाँ पैदा होते हैं? अच्छे कुल में पैदा होते हैं, ठीक है। बीर शिकार यानी कि बीर लोग जो शिकार करते हैं वो कहाँ पैदा होते हैं? अच्छे कुल में पैदा होते हैं। तो इस तरीके से कर लो इसको। अबूब शहर, अबूब शहर यानी कि ये कह सकते हो कि शहरों में सबसे बढ़िया कौन सा है? सिरसा है, ठीक है। तो मर्जी है आपकी, अगर इसके अलावा और कोई ट्रिक बनती है तो आप उसको बनाइए, आप उसके साथ उसको अटैच कीजिए और फिर वो हमेशा के लिए याद रहेगा। तो वन टू थ्री फोर ही सीधा जा रहा है, तो ए बी सी डी सीधा ही चला जाएगा भाई, A B C D one two three four, ठीक है। ये पहला ही क्वेश्चन हमारे पास, पहला ही ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो गया। नेक्स्ट देखिए, दो हज़ार गणना की आधार पर हरियाणा की दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर है। अब देखो एक ही पेपर में आपके दो क्वेश्चन ऐसे आए हुए हैं जो जनसंख्या के ऊपर बेस्ड हैं। तो 2011 की जनगणना, मैं आपको बार बार कहती हूँ आपको 2011 की जनगणना के आंकड़े जो हैं याद रखने हैं, बाकी आप सेकेंडरी मान के चलेंगे, उनकी कोई ऑथेंटिसिटी नहीं है। तो 17.64 percent, twenty eight point four three percent, twenty one point three one percent, three four percent and nineteen point nine zero percent, ये हमारे पास आंकड़े दिए हुए हैं और इसके अंदर हमारा करेक्ट है nineteen point nine zero percent जो दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर है। दशकीय कितनी होती है? दस सालों की होती है, ठीक है। और जनगणना भी हमारी क्या होती है? हर दस साल बाद की जाती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1 नवंबर 2017 को हरियाणा की तेरहवीं विधानसभा में महिला सदस्यों की संख्या कितनी है? अब देखो, मैंने विधानसभा पे भी पहले आपको बहुत सारी चीज़ें इन्फॉर्मेशन दी हैं, तो विधानसभा से भी क्वेश्चन उठ रहे हैं, तो विधानसभा को भी डिटेल में पढ़ के जाएंगे। और जो हमारी करंट के विधानसभा है वो चौदहवीं विधानसभा है, ठीक है। पहले वाली वीडियोस अगर नहीं देखी हैं तो पहले वाली वीडियोस भी देख लीजिए, उसमें आपको ये सारी डिटेल मैंने थोड़ी-थोड़ी बताई हुई हैं कि अध्यक्ष कौन है, उपाध्यक्ष कौन है, ठीक है। आज एक नया ही क्वेश्चन उठ गया इसमें क्या कि महिला सदस्यों की संख्या कितनी थी। तेरहवीं सता तेरहवीं विधानसभा की अगर बात की जाए तो उसके अंदर तेरह ही क्या थी, आ, महिला सदस्य थी, तो तेरह तेरह से हमने याद कर लिया होगा उस टाइम, ठीक है। लेकिन अभी की अगर बात की जाए, अभी के लिए हमारे पास नौ जो थी महिला सदस्य रही थी चौदहवीं विधानसभा में, ठीक है। चलो ये नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के नेता हमें दिए हुए हैं और उनका कार्य क्षेत्र दिया हुआ है, ठीक है। तो इसमें हमारे पास सदरुद्दीन जो है मेवात से हैं, ये हमारा करेक्ट है। नाहर सिंह, नाहर सिंह वल्लभगढ़ से है। नाहर सिंह से बहुत बार क्वेश्चन उठते हैं तो इसको भी आप अच्छे से पढ़ लेंगे, ठीक है। गफूर अली पटौदी, तो ये गलत है, गफूर अली पलवल से बिलोंग करते थे। कहाँ से बिलोंग करते थे? पलवल से बिलोंग करते थे। और अहमद अली फर्रुख नगर, ये भी करेक्ट है। तो हमारा जो आप आंसर निकला है कि जो सही सुमेलित नहीं है वो गफूर अली थे, उनका क्या था? कार्य क्षेत्र पलवल था। नेक्स्ट देखिए, हथकरघा का शहर है। हथकरघा जहाँ जहाँ पे क्या होता है कि हाथ से जो चीज़ें वस्त्र बनाए जाते हैं, तो हथकरघा। तो अंबाला, फरीदाबाद, हिसार और पानीपत, तो इसमें हमारे पास पानीपत जो है वो करेक्ट आंसर जाएगा। तो यहाँ पे वुलन की अगर आपसे पूछा जाए कि वुलन कपड़े जो हैं ज़्यादातर कहाँ बनाए जाते हैं, वो भी पानीपत में बनाए जाते हैं। कंबल बहुत फेमस है पानीपत के। नेक्स्ट देखिए, दीनदयाल जन आवास योजना के बारे में अधोलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो इसमें योजना निम्न और मध्यम संभावना के शहरों के लिए प्रयोज्य है, ये करेक्ट है। नीति का उद्देश्य शहरों में कम कीमत के आवासन विकास को प्रोत्साहित करना है, करेक्ट है। नीति के तहत 15 एकड़ अधिकतम प्रयोजित क्षेत्र होगा, ओके। Then 150 वर्ग मीटर भूखंड का अधिकतम आकार होगा, ये भी करेक्ट है। तो इसलिए इसमें सारे, इसने पूछा कि सत्य कौन से हैं, तो सत्य हमारे एक दो तीन चार सारे ही सत्य हैं, ठीक है। बहुत रेयर चांस होता है जिसमें कि असत्य वाले चुन करके आपको देने पड़ते हैं। जैसे अभी हमारा पीछे जो क्वेश्चन था जिसने संदेश जो है पब्लिश किया था, ठीक है, तो उसमें हमारे पास एक ही क्वेश्चन लास्ट का जो था वो पार्ट गलत आया था। तो चलिए, वह जिला जहां यमुना नदी नहीं बहती है, कुरुक्षेत्र, पानीपत, सोनीपत और पलवल। तो इसमें से हमें छांटना है तो वो रहेगा कुरुक्षेत्र। कुरुक्षेत्र ऐसा है जो कहाँ पड़ता है हमारा, थोड़ा पश्चिम की तरफ पड़ता है हरियाणा के, तो इस वजह से हमारे यहाँ पे क्या रहेगा, जहाँ पर यमुना नदी नहीं बहती है। बाकी ये सारे पूर्वी इलाके हैं तो यहाँ पर यमुना नदी बहती है।
नेक्स्ट देखिए, मैंगो मेला आयोजित किया जाता है। मैंगो मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? पिंजौर में, सूरजकुंड में, सोहना में, गोहाना में। तो इसका हमारे पास रहेगा पिंजौर में, ठीक है। पिंजौर में मैंगो मेला आयोजित किया जाता है, ठीक है। आम मेला भी कह देते हैं इसको, आम मेला, ठीक है। और ये जो था अट्ठाईसवां आम मेला था और ये 2019 में था, ठीक है, क्योंकि 2020 में तो लॉकडाउन हो गया, 2020 में तो कोरोना ने ऐसे हालात किए कि कोई भी चीज़ें सेलिब्रेट नहीं हो पाई थी। तो 2019 में जो है ये जुलाई के मंथ में I think celebrate किया जाता है। तो ये बात ध्यान रखेंगे कि लास्ट मैंगो मेला कब आयोजित किया गया, तो भी आ, आ सकता है कि 2019 में किया गया। कौन सा मैंगो मेला था? ये अट्ठाईसवां था, ठीक है। और कहाँ लगता है? पिंजौर में लगता है, यादविंदर गार्डन में। तो एक और क्वेश्चन हमारे पास बन जाता है कि यादविंदर गार्डन कहाँ है? वो कहाँ है? हमारा पिंजौर में है, ठीक है। तो ये कुछ क्वेश्चन हमने डिस्कस किए हैं haryana gk के। I hope कि आपको आ, सही लगे होंगे और कुछ नॉलेज में जो है इंक्रीमेंट हुआ होगा। तो अगर वीडियोस आपको अच्छी लगती हैं तो मैं आपसे हर बार रिक्वेस्ट करती हूँ, शेयरिंग आपकी बहुत कम है डियर फ्रेंड्स, अगर आप शेयरिंग करेंगे तो और भी बच्चे देख पाएंगे और हमारे लिए भी ये थोड़ा बेनिफिशियल रहेगा। तो रिक्वेस्ट है कि शेयरिंग ना टूटनी चाहिए, ठीक है। जितना ज़्यादा शेयर कर सकते हैं फ्रेंड्स के साथ उतना ज़्यादा शेयर कीजिए, चाहे आप फेसबुक से रिलेटेड हैं चाहे आप व्हाट्सएप से करते हैं, तो बहुत हेल्पफुल रहेगा। और चैनल्स पर नए हैं तो आप वीडियो को सॉरी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है, ताकि आपको अर्ली नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you.